कम से कम दस बारा मेलाई कठा कर नहीं पड़ देती तब एक दिन सब कठा होगी रोटी बनाते जे सूजी बनाते जे कोई सांट बाण करने को तयारी नहीं है वो जमाना गया अब पैसों का जमाना आ गया सब खचरों में डाल दें यह हमारी मुगल की मरास और इनको कन्नों में कि अब अभी यहाँ भी डालना भाक और दोस्तों आज खाने में प्योर पहारी खाना यह आप देख सकते हो राजमा के दाल तो दोस्तों भी गोबर डालते डालते पांच ब्र्यगर टाइम हो गया है और अभी इस हाँ अभी गूप्लीट नहीं हो पाया है और अमन यह आप देख सकते हो हालत खराब होगे सबकी तो दोस्तों भी रात के चेवेदेगा टाइब हो गया है और अभी जाके भी गोबर कंपली नहीं हुआ है अभी एक जोट होड़ा नहीं है हेलो दोस्तों गुड मॉनिंग कैसे आप सब आई होफ सब बढ़िया होंगे तो शुरुआत हो ऑज के ब्ल्श की ब्लाग की स्टाइटिंग में कर रही हूँ मॉनिंग के शाड़ी चैवीजे से और अभी दूप नहीं निकली है और साभने मेरे पीछे उन पाहाड़ीयों पर दूप की हलकी हलकी किरड़ है निकली हुई है और मैं इनके लिए छाई लेके आ चाय लेके अपने परांदे से और मैं ऐसे ठंड में इनके लिए चाय बना के भी ले आई और यह अभी तक देखें ऐसे बिश्टर के नीचे रजाई के अंदर लेते हुए अब उठ भी जाओ मौन अब दोस्तों भी मौनन के 7 अब नि बाइब लेता हुआ रहे तो शार रहे और अब कने प्याम हुआ दिया कने मैं पटा दे न और व PBS शकर प्र ओंव मौ सम कदना ई और भी। हञा थे जनक्राई से अंग कर से जज्ञे और दगड़े अभी धूप भी पूरी खिय चुकी है और ठंड भी कम हो चुकी है और मैं भी तियार हो गया हूं हाथ मुदों के और तियार इसलिए हो रहा हूं क्यूंकि आज हम गोबर डाल रहे हैं खेतों में और इस पार गोबर खुद से नहीं खचरों की साहते से अभी अंकल जी नहीं आया है खचर वाले बस वो आएंगे और फिर कार क्राइम इस्टार हो जाएगा और गोबर डालना हैं दूर दूर डालना हैं तो इस वार खचरों में डाल रहे हैं बाकि अभी नास्तनुसा बनाते हैं और बाकि मुश्वम के हालां देख सकते हो हेलो दोस्तों कैसे हो अच्छे होंगे आज हमारी मुला आता है और इनकी हम सब्जी बना रहे हैं यह होगे में करेले यह होगी पतले छेमी इसको बारा मास से छेमी भी बोलते हैं यह हर मौसम में होते रहती है और आज तक कंडियों पर हर आदमी डाल देते गोवर अब आज हम खचरों में डाल देए हैं उस्तों हमारे जमाने में तो संट बाट होती थी एक शgasन एक जाद था और कम शेकम दस बारा मेलाई कठा कर नीप पड़ देती तब एक दिन सब कठा अगी रोटी बनाते जे छे सूजी बनाते जे सूजी बनाते थे बुजी पहर पर मैडम जी आठा गुंद रही है तो यह पे रोटी बनाएंगी और अंदर पर मा सब्ची बना रही है यह हमारी मुगल की मराश इनको कंडों में बरेंगे और खचर आएंगी खजरों में डालेंगी और दोस्तों आप देख सकते हो अभी पूरी मरासमा लब फुलोर की है और खतम होते होते पूरा खतम हो जाएगा और भाकि अभी खचर आचुके हैं और इन पे कोवर भरने में शुरू हो गया है तो कुछ इस तरह से कोवर भरा जाता है और यह आप देख सो तो इतना फुल वरा जाता है लगवाग एक ख़चर में चार-पंच कड़ले आराम से आ जाते हैं और अभी नास्ता इनका हो गया है और अब भी डबू का प्यार का नाईम है अगर ना करो तो यह दिन बर घर ही नहीं आता कोई मुझे प्यार ही नहीं करता और इसी बात पर डबू एक ठुकरी रोटी की खाएगा डबू कैच करेगा अगर नहीं हो पाया कोई बात नहीं दोस्तों अभी हम कंडे बर रहे हैं खचर चले गए हैं और लगवक्ष एक खचर में चार से 5 कंडे आता है तो मतलब एक खचर चार पांच आदिमीं का काम आसान कर देता है दीखो इतने पूरे बर रहे तो पूरे एक खचर में यह आजाएंगे ऐसे में काम आसान हो जाएगा और दो खचर है यह तो मलब सीधे आठ दस आदिमी लगा दो और दोस्तों यह आप दे सकते हो महरास इतनी खाली हो गई है और अभी एक तो घंडे में यह पूरा साप हो जाएगा और देखतें डबू कैंच करता है कि नहीं करता है यह देखो इस वार खर दिया नजीक से इसको तो पताए नहीं चलता कि मुझे गुरूटी वी देखे यह देखो इसका खाने के लिए चले गया है एक टुकड़ा तो सुन निकाल दिया और एक उसके लिए चूड़ दिया यह देखो बहुत सारारती है यह तो दोस्तों अभ गास का रहे हैं पानी पी रहे हैं और बाकी इनको अभी चाय चुई पिलाते हैं और थोड़ा ट्रेस्ट करने के बाद फिर से काम पे लग जाएंगे क्योंकि इनको भी थकान लग चुकिया है सुवह से और हम को भी कि अधिक को मार बेटा क्या प्याड सुर के यहां पर नीचे पर मा और ऊपर पर यह बेटा सुर का है और हाथ पी रखाए इसमें अब दोस्तों भी दो फर के दो बज़े का टाइम हो रहा है और अभी भी लगे हैं गुबड डालने पर और यहां पर हमन भाई को चाहिए गा ठीक है थालत और तुझे एक खचर में लगवक कितने कंडे आते होंगे चार पांच कंडे आजाता है ना तो मलब एक खचर चार पांच आधिमों का काम आसान कर देता है देख सकते आप और सुबह से लगे हैं अभी डो बज चुके हैं और अभी अब अलब काम नहीं हुआ है कंप्लीट और लगवक शाड़े चार पांच बेज तक तो होई जाएगा और आगे पर दाई भाई है और पीछे आमन कि यहां पर हमन भाई को लगवक कितने साल का एक्सपेंस है रूटीन साल का तो हो गया है किदार में भी इसके खचर रहे हैं और य और दोस्तों सबसे पहले हमने उदर उन खेतों में डाला गोबर और उसके बाद यहां बीज में और अभी यहां भी डालना बाख ही है तो बहुत टाइम लगने वाला है देखते हैं कितना टाइम लगता है और टाइम भी दो बीजी का हो गया है और हलत भी खराफ होगे और दोस्तों मेरे सामने आप दे सकते हो इन सबी खेतों में लगबख गोवर पड़ चुका है और अब गैहों की फसल की तयारी हो रही है तो ये एक वार हल लगा के गोवर को डाल दिया है और इसको फैला के उसके बाद दुवार हल लगा के बीज को बुई जाता है और गैहों की फसल बुई जाती है इसके बाद बहुतायी होती है ग्याहों के वीजों की अभी हो रहा है त्पर के ड़ाइब नजी काम चल लगा हैाँ और बाकिया पनास देख सकते हो आदस जादा पूरी खाली हो गया है पूरी भड़ी थी और अभी बस यहां यह बचाया है कोवर तक तो इतना बचाया है बाकि यहां से लेकर यहां तक पूरी खाले हुए मरास इतना में नहीं खाना है इसको फुझा थे और बढ़ दिया है हालत खराफ हो गई है यह देश सकते हैं और दोस्तों हम सब लगे हैं कोवर बनने पर और खाना अज मैडम जी बना रही है तो क्या बना राएज खाने में खाने में खाने में बना है आज दाल चावल और सबजी दाल हमारी राजमा की और शौंट दाल शौंटा जिसे हमारी गरवाली बास में बुलते हैं अच्छा मदब घर की दाल है और यह मुली भी हमारी गर्की है मुली के पतों की भी और मुली के जण की भी और इसमें सब मिस्किया है बैंगन शिला मिस्ट मैसी वाली सबजी बना और अभी भी कंपली नहीं हुआ है लगभग पांस तो पजी जाएंगे और हालत खराब होगी जाब दी सकते हो शाथ पुरे बोबर से और आतमेता अप्टर भी बने लगा है पर क्या ही करें अभी शाड़े चार बुजे का टाइम हो गया है और अभी खाना का रहे हैं थोड़ा रेस्ट है क्योंकि बहुत बुक लगए लगी जब को इनकी तो खराब हो हुए है मैं तो मेरी तो उतनी नहीं हुए है क्योंकि मैं खाना बनाने वाली हुना और घर के सारे काम में आप खाना काते हैं अभी मतलब काम कप्लीट नहीं हुए है क्योंकि बहुत बड़े बड़े खेथ हैं और गोवर मतलब जिना ज्यादा पड़ेगा तो उतना अच्छा अनास होगा तो इसकी वज़ा से मतलब बहुत टाइम लग रहा है तो चलिए पहला काना काते है और दो पूली हो गया और बैंगन हो गया बहुत सारी चीज़े हैं और यह राजमा की दाल होगी और यहां पर यह खकड़ी तो दोस्तों भी गोवर्ड डालते डालते पांच बड़े गट्टाइम हो गया है और अभी भी कंप्लीट नहीं हो पाया है और अमन यह आप देख सकते हो प्राइब की और यह वाली मराज़ से पूरी खाली हो गई है और अब दूसरी मराज़ से गोवर्ड ला रहे हैं यह देख सकते हो बहुत दूरबाई की व्यादत खराब सबकी आलत खराब होगी है अब अधिक क्या पर नहीं क्या कर दो कर नहीं है तो दोस्तों भी रात के सब्सक्राइब हो गया है और अभी जाके भी गोवर्ड कंपलीट नहीं हुआ है अभी एक जोट हो डालनी है मतलब एक बार हो डालना है और यह तीन चार करने पर दिया है और एक कंड़ा और बरना है हालत खराब होगी सुपह से यह आप देशकते हो भी तो दोस्तों भी रात के साथ यह कंप्लीट कर लिए डालके और हालत खराब हो गया सुपह से अभी तक लगी थे और अभी हात मुदों के तियार हो गया है और आज साती मैं इनकी बेहल की लड़की का बड़े और मेरी चटोजी है तो हम को खास करके इन्वाइड कर करका है तो अभी तयार हो गया है और टाइम भी हो गया तो जल्ली जल्ली जाते हैं बाकि वहां भी मल्लब तयारी होई भी होगी तो यह भी तयार हो रही है बाकि मैं तो तयार हो गया हूं तो जल्दी तयार हो जाओ अब उपर जाना है ठीक है ठीक आप सीधा आपको मिलते हैं अभी बड़े पाटी भी हो गई है और हम घर भी आगे हैं और मेरे हस्बंट को बहुत अभी आगे हैं तो वह लेट गए हैं तो इनको आज बहुत थकान लगई है तो चलिए दोस्तों इसे के साथ आज वीडियो की है अपिय एंडिंग करते हैं बिलते हैं आपको नए दिन के नए ब्लोग में तब तक के लिए टेक है टाटा एंड भाई बाई दोस्तों और अपन देट सारा प्यार हो और सपोर्ट बनाये रिखें तक यू तोह मुच